Dosto aaj के इस वीडियो में हम aaganwadi supervisor के बारे में जानेंगे कि aaganwadi supervisor किसे कहते हैं। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि aaganwadi supervisor किसे कहते हैं। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोग क्या पढ़ाई कर रहे हो। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि aaganwadi supervisor क्या होता है। दोस्तों, aaganwadi केंद्रों की देखरेख करने के लिए महिला एवं बाल विकास विभाग के द्वारा aaganwadi supervisor की नियुक्ति की जाती है और जो महिला इस जॉब को करती है उसे aaganwadi supervisor कहते हैं। aaganwadi supervisor का काम aaganwadi केंद्रों में जाना और aaganwadi केंद्रों की देखरेख करने का होता है। एक aaganwadi supervisor को 10 से 15 aaganwadi केंद्रों की देखभाल करने का काम मिलता है। तो अब ये जान लेते हैं कि aaganwadi supervisor kaise bane। तो aaganwadi supervisor बनने के लिए आपको सबसे पहले किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करना होगा। ग्रेजुएशन करने के बाद aaganwadi supervisor की जो भर्ती निकलती है, यानी कि भर्ती की परीक्षा के लिए आपको आवेदन करना है। महिला एवं बाल विकास अधि विभाग के द्वारा समय समय पर यह भर्ती निकाली जाती है। तो जब भी इसकी भर्ती आती है तब आपको इसमें अप्लाई कर देना होता है। उसके बाद आपकी लिखित एग्जाम होती है जिसे आपको पास कर लेना होता है और लिखित परीक्षा जैसे ही आप पास कर लेते हो तो उसके बाद में आपका इंटरव्यू होता है और आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। तो इंटरव्यू में भी क्वालिफाई करने के बाद मेरिट लिस्ट तैयार होती है और फिर मेरिट के आधार पर ही aaganwadi supervisor की नौकरी के लिए सिलेक्शन हो जाता है। तो इसी आधार पर आप aaganwadi supervisor बन सकते हो। तो अब जानते हैं कि aaganwadi supervisor ki salary kitni hoti hai। तो इनकी सैलरी अलग-अलग राज्य के हिसाब से अलग-अलग हो सकती है, लेकिन फिर भी अगर हम अंदाजन बात करें तो aaganwadi supervisor ki salary बारह हज़ार रुपये से लेकर के बीस हज़ार रुपये प्रति महीने की हो सकती है। तो इसी के साथ आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को हम खत्म करते हैं, लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अब हमने हमारी वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है। तो अगर आप गूगल पे जाओगे, सर्च करोगे azaz kaladiya, तो आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करके आप हमारे और भी आर्टिकल पढ़ सकते हो। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे ही इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।